आप सबीका स्वागत है मेरे यूटिब चालर टाहेट भाइकर में आज क्या विडियो होने वाला है स्पेसिफिक कार के इंटेरियर क्लिनिंग के उपर तो फ्रेंड्स हम क्या करते ही कार का जो एक्स्टेरियर क्लिनिंग है उस सिर्फ हुआ हम करते मतलब इक्जमपल बात करें तो फोम वॉष हो गया या फिर नॉर्मल वॉष या फिर डिसल वॉष तो फ्रेंट्स हम क्या करते ही कि इंटेरियर की तरफ हम दयादा धर ध्यान नहीं रहते तो फ्रेंट्स इंटरियर में बहुत ज्यादा पार्ट जो है वो गंदे होते, पहला एंटरियर का पार्ट जो ज़्यादा गंदा दिखता है है हमारे गhow क хл現在 हम इंटरे क्लीनिंगर ञें कर रहते तो काफी गंदी दिखती है और उसके वज़े से क्या होता है कि हमारा जो overall car का appearance है वो काफी गंदा होता है तो friends दूसरा जो है part हमारा car का वो है हमारा roof roof क्या होता है कि धूल वगेर लगने से क्या होता है कि वो काफी ज़दा गंदा दिखता है उसके अबत हो गया हमारा जो dashboard है वो मिट्टी के पारेटिकल्स बगेरे लगने से वो जो बहुत ज़्यादा गंदा दिखता है और friends, main जो factor है वो है हमारे car के mats के नीचे का section हम सिर्फ car में अपने floor mats डालते हैं और अगर आपने उसके नीचे lamination नहीं किया है तो आपका जो base car का floor mats के नीचे वाला तो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है मिट्टी के वगेरा लगने के कारण से और ये जो friends मैंने car का जो interior का काम किया है वो किया है रतनागिरी में और friends अगर आप रतनागिरी से बिलोंग करते हो तो आप इधर जाके काम कर सकते है इधर आपको polishing या फिर exterior cleaning का भी option मिल जाता है तो friends shop का जो address है वो डाल दूगा मैं description में ताकि आप अगर रतनागिरी से बिलोंग करते हो तो उदर जाके आप जो पूरा काम है वो कर सकते है और friends इस वीडियो को पूरा शुरू से लेके लाश तक देखिए तो ताकि आपको पता चलेगा कि कार का जो पूरा detailing का इंटेरेर क्लीनिंग जो है वो कैसे होता है झाल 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 अजय को खुआ है टेज़ लूगा जब लूगी जाए नब लूगा वह बुटा कि लूगा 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 पर चूरा हुग है कि क 환å है, आपके का दिए भी शहां है अथा का लघगी शृणता है और अए पड़ाँ करेंपक Insert उपके मिल है किजिए लिए इसका अंन होता है झाल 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 झाल